हेलो बच्चों, स्वागत है सभी का। तो बच्चों अध्याय सत्रह जो है हमारा आखिरी पड़ाव पे आने वाला है। तो बच्चों आप सभी तैयारी जम के कर रहे होंगे, अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो बच्चों आप सबसे निवेदन है कि बच्चों रेगुलर वीडियो देखा करें और समझे और सीखे और प्रैक्टिस जरूर किया करें। बच्चों पुराने जो सवाल है वो भी उनको जाके कीजिए, रिवीजन रेगुलर करते रहिएगा। प्रैक्टिस सेट जो हम भेजते हैं ग्रुप में उसको प्रॉपरली सोल्व किया कीजिएगा, उसको चेक भी किया जाएगा कहाँ पर आप गलती करो, कहाँ पर आपको सीखने की जरूरत है। ये सब चीज़ें आपको रेगुलर करते रहना है, गैप नहीं मारना है। तो बच्चों स्वागत है आप सभी का। बच्चों वीडियो फटाफट से लाइक कर दीजिए, लाइक टारगेट रखते हैं इसके अंदर हम थर्टी कर सकते हो आप, आराम से कर सकते हो, थर्टी थर्टी कर सकते हो आप, आराम से नहीं कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, थर्टी प्लस आप आराम से कीजिए, ठीक है। और बच्चों चैनल पे जो बच्चा नया पहली बार देख रहा है हमारे वीडियो को या फिर पहले देख रहा है, पहले से देख रहा है, जो बंदा अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ कर लेना। अभी तक क्या कर रहा है वो वो फटाफट से कर ले और बेल आइकन को ऑन रखिएगा। तो जो सवाल करते हैं, पहला सवाल क्या है, पंद्रह नंबर का है, क्योंकि बच्चों हमने ऑलरेडी चौदह सवाल करवा चुके हैं। तो एक वर्गाकार पार्क जिसका परिमाप बहत्तर मीटर है का क्षेत्रफल बताइए। अब देखिए वर्गाकार पार्क क्या होता है, जो वर्ग के आकार का, वर्ग का आकार किसे कहते हैं, जिसमें चारों भुजाएं बराबर होती है, ठीक है। ये थोड़ा सा मैं चित्र में ये वाला बना देता हूँ, जिसके चारों भुजाएं क्या होती है, असल में होती है बराबर, क्या होती है, बराबर, ठीक है। ये मैंने बना दिया, जिसके चारों भुजाएं बराबर है, ठीक है, ये हमने यहाँ पर बना दिया। अब क्या बोल रहा है कि जिसका परिमाप बहत्तर सेंटीमीटर है, मतलब इन चारों भुजाओं को जोड़ने पर, मतलब इसको, इसको और इसको और इसको जोड़ने पर मुझे क्या मिलेगा, बहत्तर मिलेगा। मतलब चारों परिमाप क्या होता है, चारों भुजाओं का योग। अब चार भुजाएं तो चारों में हम बराबर बांट सकते हैं इसको, तो सबको बराबर मिल जाए, क्योंकि भुजा जो है सब दूर बराबर से। अगर मैं चार से इसको बांट दूंगा तो चारों भुजाओं को बराबर मिल जाएगा। तो चार का भाग हम दे देते हैं सेवेंटी टू के अंदर, बिल्कुल दे देते हैं। तो कितनी बार आएगा, चार एक कम चार, कितना बचेगा तीन, ऊपर से उतारेंगे दो, चार आठ होता जाए बच्चों बत्तीस, बिल्कुल हो जाएगा। आंसर कितना अपना अट्ठारह, यानी अट्ठारह यहाँ पर भी है, अट्ठारह यहाँ पर भी है, अट्ठारह यहाँ पर भी है और अट्ठारह यहाँ पर भी है। अठारह चौक कितना होता है बहत्तर, यानी परिमाप अपना आ चुका है, ठीक है। अब ये हमको समझ में आ गया कि भाई अट्ठारह हमारे पास आ चुका है। अब यहाँ पे एक और चीज़ समझिए, उसने कहा बच्चों क्षेत्रफल बताइए। तो बच्चों वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है उसका फॉर्मूला होता है, अगर आपको वर्ग का क्या निकालना है, क्षेत्रफल अगर निकाला, उसका फॉर्मूला होता है भुजा गुणित भुजा। मतलब क्या करना है, भुजा की घात दो, यानी भुजा गुणित भुजा, यानी अठारह का गुणा किसमें कर देना है, अट्ठारह में कर देना है। अट्ठारह का गुणा आपको अट्ठारह में करना है। तो अट्ठारह का गुणा अगर हम अट्ठारह में करते हैं उसका आंसर आएगा तीन सौ चौबीस। कितना आता है, तीन सौ चौबीस। बच्चों इसका आंसर क्या हो जाए, तीन सौ चौबीस वर्ग मीटर इसका आंसर हो गया। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इस प्रकार से बच्चों ये सवाल हमको करने हैं। I hope बच्चों आपको वीडियो समझ में आते हैं। हमारा जो प्रयास जो रहता है आपको पूरी तरीके से सिखाने का रहता है, तो बच्चों आपको समझ में आ जाता है। कम से कम एक वीडियो जो हम जो बनाते मेहनत करते हैं उसके लिए आपको सपोर्ट के लिए लाइक कर देना है, ज़्यादा कुछ नहीं तो कमेंट भी कर देना साथ में, ठीक है। चलिए एक त्रिभुज की भुजाएं दे रखी है, ठीक है। अब त्रिभुज बनाते हैं, अगर शेप मिल गया, ये भाई हमारे पास आ गया त्रिभुज, ठीक है। एक त्रिभुज है, ठीक है, ये हम बना लेते हैं यहाँ पे एक त्रिभुज, ये हमने बना लिया एक त्रिभुज, ठीक है। त्रिभुज में क्या बोल रहा है वो कि तीन पाँच सात के अनुपात में, मतलब मान लीजिए तीन है, ये सात है और ये क्या है पाँच, इस अनुपात में बटा हुआ है। यदि इसका परिणाम यानी इन सबको जोड़ने पर हमको कितना मिलता है, साठ मिलता है। कितना मिलता है, इन सबको जोड़ने पर कितना मिलेगा मुझे, साठ मिलेगा। तो मैं बराबर इस सब में बांट देता हूँ, बराबर बांट देता हूँ ना। अब देखिए बराबर कैसे बांटेंगे, अब इसको जब बांटना हो तो इन तीनों को पहले जोड़ लो। असल में कितना है, सात और तीन कितना हो गया, नहीं आ, सात पाँच और ये हो गया, ठीक है, सात और तीन दस हो गया, दस और पाँच कितना हो गया टोटल पंद्रह हो गया। मतलब साठ में से पंद्रह पंद्रह का अगर मैं भाग दे दूँ तो मुझे एक का निकल जाएगा आंसर। किसका निकलेगा, एक का निकलेगा। तो एक को मैं सब में गुणा कर दूंगा, एक का मैं सब में क्या कर दूंगा, गुणा कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पे साठ मेरे पास है, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह चौ कितना होता है साठ, यानी एक के बराबर क्या है चार आया। तो इसमें सब में मैं क्या करता हूँ, चार का गुणा कर देता हूँ, चार का क्या कर देता हूँ गुणा। तो क्या हो जाएगा देखिए, चार हो गया बारह, इसका कितना हो गया सात चौ कितना हो गया अट्ठाईस, और पाँच चौ कितना हो गया बीस। इन सबको जोड़ के देख लो, बारह अट्ठाईस और बीस को जोड़ोगे तो साठ ही बनेगा। देखिए अट्ठाईस और बीस होता है, अट्ठाईस और बारह होता है चालीस, चालीस और बीस होता है साठ। अब उसने क्या पूछा पहले तीन, तो तीन का आंसर क्या था अपना बारह था, ये हमने लिख दिया बारह, ये अनुपात लगा दिया। अब अनुपात तो नहीं है, वैसे कोमा लगा सकते हैं। फिर उसने क्या पूछा पाँच का, पाँच का क्या था बीस था, ये बीस लगा दिया। फिर लास्ट में क्या पूछा उसने सात का, तो ये आ गया अट्ठाईस। तो अपना आंसर कौन सा हो गया ये वाला, ये बराबर हो गया बारह बीस और अट्ठाईस बच्चों इसका आंसर है, ठीक है, इसका आंसर हो चुका है। सभी भुजाओं का हमने सेंटीमीटर में निकाल दिया, इसका आंसर हो गया बारह बीस और अट्ठाईस। चलिए बच्चों अगला सवाल में आते हैं। एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से छः बटा पाँच गुनी है, यदि आयत का परिमाप एक सौ बत्तीस है तो इसका क्षेत्रफल हमको बताना है। तो बच्चों जब हमको क्षेत्रफल बताना है इसका, ठीक है, इसका क्या बताना, क्षेत्रफल, तो कैसे निकाल सकते हैं। क्षेत्रफल निकालने के लिए हमको लंबाई और चौड़ाई दोनों चाहिए, क्योंकि क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है लंबाई गुणित चौड़ाई आयत की, और परिमाप का फॉर्मूला होता है दो ब्रैकेट में लंबाई धन चौड़ाई। तो यहाँ पे परिमाप तो दे रखा है, लेकिन हमको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा इसके अंदर। तो पहले हम क्या, पहले आयत बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, आयत, ठीक है। एक आयत यहाँ पे बना देता हूँ मैं आपको समझाने के लिए अच्छा रहेगा। ये मैंने बना लिया आयत, ठीक है बच्चों, इसको आयत बोलते हैं। नहीं, इसको सर्कल नहीं बनाते अंदर, अरे पीछू कैसे होगा भाई साहब, चलो ठीक है अंडो बोल लेते हैं, ठीक है। ये अपना हो गया आयत, क्या हो चुका है आयत। अब आयत तो उसने बोला कि भाई लंबाई और चौड़ाई हमको देनी रखी, लेकिन उसने बोला है कि लंबाई इसकी चौड़ाई की छः बटा पाँच गुनी है, लंबाई इसकी चौड़ाई की छः बटा पाँच गुनी है। तो चौड़ाई मान लेते हैं बच्चों, इसकी जो चौड़ाई वो एक्स है, कितनी एक्स है, तो उसकी गुना कर देते हैं। गुना मतलब छः बटा पाँच का गुणा किसमें कर देते हैं, एक्स में, तो इसकी चौड़ाई निकल जाएगी। चौड़ाई क्या हो जाएगी अपनी, ये हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी, और ये क्या हो जाएगी अपनी लंबाई हो जाएगी। ये मान लेते हैं लंबाई चौड़ाई ऊपर नीचे हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है इसे ना, ठीक है। ये अपने पास हो चुका है यहाँ पर। अब हमको हिंट दिया है परिमाप, आयत का परिमाप। तो फॉर्मूला होता है बच्चों आयत का, आयत के परिमाप का, आयत का परिमाप क्या होता है बच्चों, 132 होता है, इसने दिया है 132 के बराबर है। तो आयत का परिमाप का जो फॉर्मूला होता है बच्चों वो होता है दो गुणित, यानी ब्रैकेट में लिख देना है लंबाई धन चौड़ाई, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब हमको ये बताओ कि भाई 132 क्या है, परिमाप दिया हुआ है, तो आयत का परिमाप कितना है, 132 है। दो अपने पास दिया है यहाँ पे सवाल का, और लंबाई अपने पास आ चुकी है एक्स, कितनी है एक्स, बीच में लगा दिया प्लस, और चौड़ाई अपने पास छः बटा पाँच और एक्स आ जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा छः एक्स के बटे में क्या आ जाएगा पाँच। ठीक है, ये हमारे पास आ चुका है। तो क्या हो जाएगा इधर 132 तो ऐसा कैसा ही रहेगा, दो भी ऐसा कैसा रहेगा। पहले इन्हें इसका एक मान के हम क्या कर लेते हैं, एलसीएम निकाल लेते, तो क्रॉस गुणा कर लो, कैसे, पाँच का गुणा एक में करेंगे नीचे पाँच एक कम पाँच, पाँच का गुणा एक्स में करेंगे तो क्या आ जाएगा पाँच एक्स प्लस का प्लस, और छः एक्स का गुणा एक में करेंगे तो छः एक्स, ये हमारे पास आ चुका है। अब दो को इधर भेज देते जो कि गुणे में है, यहाँ पर असल में गुणा होता है, कोई निशान नहीं है तो, तो गुणे की संख्या कहाँ पर आ जाती है, बट्टे में आ जाती है। ठीक है, और इधर क्या बचेगा, पाँच और छः कितने हो गए ग्यारह एक्स, और बट्टे में क्या आ गया पाँच आ गया। ठीक है, थोड़ा इसको छोटा करते हैं, पूरा आ रहा है यार, ठीक है इतना ही बहुत है, इसको छोटा कर लेते केवल, इसको इसको पूरा ही आ रहा है क्या, चलो चलो यार। देखिए यहाँ पे ये छोड़ो, चलो देखिए यहाँ पे 132 के बटे में दो कट रहा है, दो एक कम दो, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, छाछठ बार में कटा। मतलब अगर पाँच को मैं किधर भेजूंगा, बराबर के इधर भेजूंगा, तो असल में किसमें भाग में दिया गया है, तो जब बराबर से इधर आएगा, वो बराबर से इधर आएगा तो किस में आ जाएगा, बराबर से जब इधर आएगा पाँच तो गुणे में आ जाएगा, और बटे में क्या आ जाएगा ग्यारह, और क्या बच जाएगा अपने पास एक्स बच जाएगा। अब यहाँ से ध्यान से समझिए, मैंने क्या किया, इसको इधर भेजा बराबर के इधर, तो असल में इसके गुणे में चला गया, और ये ग्यारह और एक्स क्या था, गुणे में था, तो गुणे की संख्या बराबर इधर तो भाग में आ गई, तो ये कट रही है, ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह छः छाछठ, तो क्या हुआ अपने पास छः गुणे पाँच बचा, तो छः पंजे क्या आ गया तीस आ गया, मतलब एक्स का मान कितना आ गया तीस आ गया, एक्स कितना आ गया अपने पास तीस आ गया। अब हमको ये निकाल देना है। ठीक है, अब इसको निकालने के लिए हम क्या करें, जहाँ पर एक्स रखा है वहाँ पे मान रख देते हैं, छः के गुणे में तीस मतलब एक्स हो गया, बटे में आ गया पाँच, तो पाँच एक कम पाँच, पाँच छः तीस, और छः में छः का गुणा करें तो छः छः छत्तीस। ये लंबाई और चौड़ाई अपने पास आ चुकी है। लंबाई चौड़ाई जब आ चुकी है तो हमको निकालना क्या है, क्षेत्रफल निकाला, लंबाई चौड़ाई का गुणा कर दो, बस यहाँ पे हम क्या करें, लंबाई और चौड़ाई का गुणा कर दें, यानी छत्तीस में तीस का हम क्या कर देते हैं गुणा, अपना आंसर आ जाएगा। तो दो जीरो के दो जीरो लगा दिए, गुणे में क्या छः तिया अट्ठारह का आठ हासिल एक, तीन तिया नौ और एक दस, कितना हो गया बच्चों, जीरो को जीरो, आठ का आठ, जीरो जीरो, एक का एक, एक हज़ार अस्सी बच्चों इसका आंसर, एक हज़ार अस्सी, ये अपना बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा लेंदी सवाल था, लेकिन बच्चों बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आप समझ के करते हो तो कोई सा भी सवाल कठिन नहीं होता है। चलिए अगला सवाल है अट्ठारह नंबर का, सौ सेंटीमीटर लंबे तार से एक आयत बनता है, इस आयत का अधिकतम क्षेत्रफल हो सकता है। अब देखिए, अब थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, आयत अगर बना रहे अपन, है ना, आयत तो देखो आ, कौन सा कलर लेते हैं, ये ठीक रहेगा, थोड़ा इसकी लंबाई चौड़ाई कर लेते हैं, ठीक है। अब उसने बोला एक आयत बना सकते हैं, सौ मीटर तार है, मतलब मेरे पास एक तार दिया हुआ है, ये समझ लीजिए ये तार है, तार कितना मेरे पास सौ सेंटीमीटर है, कितना है। अब इसको मैं इसे मोड़ूंगा तो कहीं ना कहीं कटेगा, अगर मैं इसको चारों बराबर भागों में बांट दूं, यानी वर्ग बना लूं, आयत वर्ग भी हो सकता है ना, इसको मैं बराबर चार भागों में बांट दूं, मतलब इस प्रकार से, तो इसके आ, थोड़ा सा अगर मैं ऐसे बनाऊं, इसको कोशिश करूं कि मैं ऐसा बनाऊं, तो ये जो सौ सेंटीमीटर चारों भुजाओं में बढ़ जाएगा, बराबर बराबर बटेगा ना, क्योंकि एक वर्ग समझ सकते हैं। आयत में क्या होता है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है, लेकिन हम ये भी मान सकते हैं कि आयत से आयत मतलब हम एक वर्ग भी तो बना सकते हैं, क्योंकि क्षेत्रफल दोनों का बराबर ही होता है अगर हम सही तरीके से निकालें तो। थोड़ा बहुत माइनर प्रॉब्लम आती है, लेकिन एक आयत एक वर्ग के बराबर हो सकता है, ये मान सकते हैं, तो इसलिए हम उसके आधार पर निकाल सकते हैं। तो सौ सेंटीमीटर लंबे तार का एक आयत बनता है, तो हम इसको वर्ग के रूप में बना रहे हैं क्योंकि वो पॉसिबल है कि बन सकता है। तो 100 सेंटीमीटर को मैं चारों भुजाओं में बराबर बांटूँ, मतलब ये तार है 100 सेंटीमीटर का, तो मुझे चारों भुजाओं में बांटना है, तो चार का मैं भाग दे देता हूँ, चार का क्या देता हूँ मैं, भाग देता हूँ। इसमें कितनी बार में जाएगा, पच्चीस चौक होता है सौ, यानी पच्चीस पच्चीस चारों तरफ आ जाएगा, पच्चीस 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 और पच्चीस चारों तरफ आ गया। उसने क्या पूछा, अब क्षेत्रफल, अधिकतम क्षेत्रफल कितना हो सकता है। तो भाई जब वर्ग का क्षेत्रफल निकालना होता है मतलब पच्चीस का गुणा पच्चीस में करना है, तो बच्चों पच्चीस का गुणा हम पच्चीस में कर देते हैं, भुजा का गुणा भुजा में कितना आएगा बच्चों, पच्चीस में पच्चीस गुणा करते हैं छः सौ पच्चीस आता है, कितना आता है छः सौ पच्चीस। तो अपना आंसर क्या हो जाए बच्चों, छः सौ पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर अधिकतम इसका क्षेत्रफल होगा। बच्चों सौ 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 तार दिया तो सौ हो नहीं सकता, और सौ का चार में गुणा हम करेंगे नहीं क्योंकि पॉसिबल नहीं है, और सौ का गुणा सौ में भी नहीं कर सकते क्योंकि लंबाई इतनी तो गुणा कैसे करेंगे। तो इसीलिए अपना छः सौ पच्चीस आंसर ऐसे डायरेक्टली भी पता चल रहा था, लेकिन आपको सवाल के माध्यम से समझा दिया मैंने, तो आपको समझ में आ चुका होगा मेरे ख्याल से। चलिए अगला सवाल है हमारा, अरुण कोमा लगा दिया है साठ, कोमा लगा दिया एक सेंटीमीटर किनारे वाले घनों से एक घनाभ बनाता है, इस घनाभ का क्षेत्रफल क्या। बच्चों घनाभ का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए असल में होता क्या है, हमको तीन चीज का मल्टीप्लाई करना पड़ता है। कुछ किसका, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। किस किसका, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का यहाँ पे क्या करना पड़ता है, गुणा करना पड़ता है अगर हमको क्षेत्रफल निकालना है घनाभ का, यानी आयतन समझ लीजिए, आयतन और क्षेत्रफल एक ही होता है। तो यहाँ पे देखिए मुझे साठ तो लंबाई दे रखी है, मान सकते हैं अपन। ये क्या है, उसने क्या दिया, घनाभ दिया। घनाभ मैं आपको बना देता हूँ, इधर क्या दिया आपने, कोई घनाभ दिया है, ठीक है, ये एक घनाभ है, ठीक है, एक यहाँ पे बना दिया, ठीक है। आ, ये मैंने बना दिया यहाँ पे घनाभ, ठीक है, ये मैंने बना दिया घनाभ, ठीक है, लग तो ऐसा ही रहा है, समझ लीजिए। तो उसने बोला भाई एक तो उसने दे दिया साठ, ठीक है, फिर उसने बोला कि एक सेंटीमीटर किनारे वाले घन, मतलब ये जो किनारे जो है, ये जो किनारे जा रही है कितने सेंटीमीटर के, एक एक सेंटीमीटर है, लेकिन ये जो आसपास की जो भुजा है साठ सेंटीमीटर की, मतलब लंबाई <coughs> मतलब ये नीचे वाला जो लंबाई है, मतलब असल में लंबाई अपनी साठ हो जाएगी, गुणे में चौड़ाई एक हो जाएगी और ऊंचाई भी एक हो जाएगी, तो साठ एक कम साठ ही होगा, और तीन संख्या गुणा किया तो घन सेंटीमीटर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, घन सेंटीमीटर आ जाएगा इसका आंसर। तो साठ घन सेंटीमीटर इसका आंसर होगा। बहुत ही सिंपल था बच्चों, जब साठ का गुणा एक में गया तो साठ एकम साठ ही आएगा, इतना भी आप दिमाग लगा के करोगे तो आपका आंसर बन जाएगा। चलिए अगला सवाल दिया है हमको, एक घनाभ का आयतन। अब मैंने अभी बोला था जो घनाभ का आयतन का फॉर्मूला क्या है, तो लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई होता है। क्या होता है घनाभ का आयतन, क्या होता है बच्चों, उसने क्या दिया है, घनाभ का हमको दिया है आयतन। मैं पूरा फॉर्मूला लगा के लिखवा रहा हूँ क्योंकि आपको कभी फॉर्मूले की जरूरत पड़ जाए तो अच्छा रहेगा। लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित क्या दिया है, ऊंचाई होता है। देखो आयतन तो हमको दिया है तीन हजार, छत्तीस हजार दे रखा है, ये आयतन मैंने लिख दिया यहाँ पे छत्तीस हजार बराबर। लंबाई हमको दे रखी है, लंबाई अपने को है नहीं तो एक्स मान ली, गुणे में चौड़ाई कितनी दे रखी है अपने, चौड़ाई है अपने पास तीस, क्रमशः बोला तीस और चालीस, ऊंचाई चालीस है तो तीस गुणे में चालीस। तो हम क्या करें, एक्स को इधर ही रखें, इन दोनों को बराबर के इधर भेजेंगे तो गुणे से किस में आ जाएगा, इसके भाग में आ जाएगा, मतलब यहाँ से हटके कहाँ आ जाएंगे, यहाँ से हटके आ जाएंगे वो भाग में, ठीक है, यहाँ से हटके कहाँ आ जाएंगे, ये भाग में आ जाएंगे, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे आ जाएंगे भाग में, मतलब यहाँ से हटके कहाँ आ जाएंगे, भाग में आ जाएंगे। चलिए तो यहाँ पे आ जाएगा तीस गुणित में चालीस, ठीक है, तो यहाँ पे क्या थे, दो जीरो थे अपने पास, तो एक जीरो से एक जीरो, ये दोनों से दोनों कट गए, सिंपल तरीके से कि दो जीरो से ऊपर वाले दो जीरो को काट दिए, तीन एक कम तीन। असल में काम करते हैं, देखिए नीचे क्या बचा, तीन और चार बचा है, तो असल में क्या करते हैं अपने पास छत्तीस सौ, तीन सौ साठ बचे है ना, नीचे बचे चार तिया कितना हो जाएगा बारह, तो बारह एक कम बारह, बारह तिया छत्तीस, तीन का गुणा जीरो में क्या कितना हो गया तीस, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा तीस, इसका आंसर होगा बच्चों। तीस सेंटीमीटर क्या होगा उसकी लंबाई हो जाएगी, है ना, क्योंकि हमको पता है कि तीन संख्याओं को गुणा करने पर यह बना है, तो दो संख्या गुणा करके इसमें भाग देते तो ऑटोमेटिक तीसरी संख्या बाहर आ जाती है, अपना आंसर हो जाएगा तीस सेंटीमीटर। चलिए अब हम जो आ चुके बच्चों इस पार्ट के लास्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं। तो सवाल है दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल बताना है। तो बच्चों जहाँ जहाँ पे ये जो छायांकित भाग इसको बोलते हैं, जिस पर लाइनें बनी उसको निकालना है। इसमें दिमाग ये लगाना बच्चों कि हमको क्या क्या चीज़ देखने को मिल रही है। एक सेंटीमीटर वाली भुजा, एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर तीन जगह पे, मतलब ऐसे भी एक है, ऐसे भी ऐसे और ऐसे भी एक है, लेकिन ये पूरा जो है पाँच है, लेकिन ये बीच वाला तीन है और ये भी तीन है। तो मैं इसके तीन टुकड़े कर देता हूँ। देखिए अगर मैं इसके यहाँ पे टुकड़े कर दूँ, एक ये और एक ये और एक ये, पहले नंबर का टुकड़ा, ये दूसरे नंबर का और ये तीसरे नंबर का। ठीक है बच्चों, एक वर्ग की तरह दिख रहा मुझे, तो वर्ग वाला आंसर होगा इसमें, एक ये हो सकता है और एक ये आंसर इसका हो सकता है। ठीक है, क्योंकि चित्र वर्ग वाला है तो वर्ग ही इसका आंसर होगा। ठीक है, तीन संख्या का भले हम यहाँ पे गुणा करें, लेकिन ये वर्ग है तो वर्ग ही इसका आंसर होगा। तो अगर मैं यहाँ से ये एक सेंटीमीटर दिए, इधर का भी एक सेंटीमीटर ही मानेंगे, ये तीन है तो इधर का भी तीन ही मानेंगे, तो एक और तीन का गुणा करेंगे हम क्या आ जाएगा, एक और तीन का गुणा अगर मैं करूँगा तो तीन एक कम तीन, मतलब इसका आंसर तीन हुआ। सेम तरीके से इसमें भी एक और सेम, ये और ये सेम ही है तो इसका भी तीन हो जाएगा। प्लस अब पाँच इधर पाँच बचा और इधर कितना है बच्चों, एक है, पाँच का गुणा एक में करेंगे तो पाँच एक कम पाँच हो जाएगा। इन सबको जोड़ लो, तीन और तीन छः, छः और पाँच कितना हो गया बच्चों, ग्यारह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ग्यारह वर्ग सेंटीमीटर इसका आंसर होगा। बहुत ही सिंपल था बच्चों, है ना। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा बच्चों। खास करके वो बच्चे, उनसे निवेदन है जो हमारा वीडियो रोज़ देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। इतना तो आप कर ही सकते हो क्योंकि हमको अच्छा लगता है। और हमको पंद्रह हज़ार एक अभी एक महीने के अंदर हमको करने ही करने, यानी कि हमारा जो भी दिसंबर चल रहा है, दिसंबर में हमारे पंद्रह हज़ार कंप्लीट हो जाने चाहिए। आपसे उम्मीद लगा के बैठा हूँ मैं, जितना शेयर हो सके उतना शेयर कर दो, जितना जितना भी आपको यूज़फुल लगे हमारी चीज़ें वो आप जितना चाहो उतना शेयर करने के लिए हमारी हेल्प कर सकते हो और उनकी भी हेल्प होगी जो वीडियो देखेगा। और लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।